नमस्ते दोस्तों, जोहार। आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आप सभी की डिमांड को देखते हुए मैं क्लास नाइन्थ के कल के होने वाले एग्जाम के लिए पैराग्राफ राइटिंग के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेके आया हूं, जो आपके एग्जाम में कल डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप, आप तक पहुंचे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला टॉपिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है, ठीक है। क्या है? माई एम इन लाइफ और माई एम्बिशन, दोनों एक ही चीज है दोस्तों, मेरे जीवन का लक्ष्य, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा गया है। एवरीवन हैज सर्टेन एम्बिशन, ठीक है, हर किसी के जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य जरूर होता है। As for me I want to become a doctor, याद रखिएगा जहां तक मेरी बात है मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं। क्या बनना चाहता हूं? I want to become a doctor, ठीक है। Our country needs such good doctors, हमारे देश को एक अच्छे डॉक्टर्स की जरूरत है, ठीक है। I shall serve the poor free of cost, ठीक है, मैं गरीबों की सेवा मुफ्त में करने वाला हूं, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। Poor patients die because of the lack of money and treatment, ठीक है, ये जो गरीब मरीज होते हैं वे पैसों के अभाव में और अच्छे ट्रीटमेंट के अभाव में मर जाते हैं, ठीक है। So I want to be a doctor, इसलिए मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं। This is my aim in life, यही मेरे जीवन का एकमात्र लक्ष्य है। I hope my dream will come true, ठीक है, मुझे उम्मीद है कि मेरा सपना एक ना एक दिन जरूर सच होगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, याद कर लीजिएगा, इजी में लिखा गया है, ठीक है। क्या लिखिएगा? सभी के जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य जरूर होता है। मुझे ले लीजिए, मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूं, ठीक है, हमारे देश को अच्छे डॉक्टर्स की बहुत जरूरत है और मैं गरीबों की सेवा मुफ्त में करूंगा, इसलिए मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं। गरीब मरीज मर जाते हैं दोस्तों पैसे के अभाव में और इलाज के अभाव में, ठीक है, इसलिए मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं। यही मेरे जीवन का लक्ष्य है और मैं एक ना एक दिन जरूर डॉक्टर बनूंगा, ठीक है। लिख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, क्या है देख सकते हैं, my hobby, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, my hobby, ठीक है, यानी मेरा शौक। हॉबी मीन्स होता है दोस्तों फ्री टाइम में जो आप करने के शौकीन होते हैं उसी को हॉबी कहते हैं, ठीक है। तो चलिए क्या लिखे हैं देखिए, everybody has a hobby in life, ठीक है, जीवन में हर किसी का एक ना एक हॉबी होता है, यानी शौक होता है, ठीक है। It is natural दोस्तों, जो क्या होता है नेचुरल होता है, यानी कुदरती होता है दोस्तों, याद रखिएगा। It depends on internal willing, everybody has separate interest. My hobby is to reading different types of books, याद रखिएगा मेरा हॉबी क्या है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ बुक्स पढ़ने का, ठीक है, as practical, religious, historical etc. I get light from this books, this is my hobby, it is very useful, ठीक है, याद रखिएगा जीवन में हर किसी का हॉबी होता है, यानी अपना अपना शौक होता है दोस्तों। फ्री टाइम में जो कोई कुछ करना पसंद करता है उसी को हॉबी कहते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। या कुदरती होता है दोस्तों, कुदरती मतलब नेचुरल होता है, ठीक है, या आंतरिक यानी इंटरनल होता है, ये आंतरिक इच्छा पर निर्भर करता है। सबका अलग-अलग इंटरेस्ट होता है। मेरा हॉबी अलग-अलग प्रकार की किस्मों की पुस्तकें पढ़ना होता है, जैसे दोस्तों व्यवहारिक, ठीक है, धार्मिक, ऐतिहासिक आदि, ठीक है। मुझे इन पुस्तकों से प्रकाश मिलता, लाइट मिलता दोस्तों, यह मेरा शौक है, यह बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, यह उपयोगी है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, क्या टॉपिक है देख सकते हैं, the game you like most और your favourite game, ठीक है, आपका प्रिय खेल पूछा गया है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। और कभी-कभी दोस्तों value of games and sports, ठीक है, गेम्स एंड स्पोर्ट्स का महत्व भी दे दिया जाता है, उसको भी थोड़ा सा देख लीजिएगा, मिला के लिख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे important topic, the game you like most और your favourite game.
आपका प्रिय खेल, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या लिखा गया है। Games and sports are essential part of our life. याद रखिएगा ये जो गेम्स और स्पोर्ट्स होता है ना, हमारे जीवन का अनिवार्य हिस्सा है, ठीक है। It makes our body healthy, ये हमारे शरीर को क्या करते हैं दोस्तों, स्वस्थ बनाता है, ठीक है। There are two kinds of games, दो टाइप के गेम्स एंड स्पोर्ट्स होते हैं। One is indoor and other is outdoor. याद रखिएगा एक इंडोर गेम होता है और एक आउटडोर गेम्स होता है, ठीक है। Football, cricket, hockey are the outdoor games. Outdoor games में क्या क्या आता है दोस्तों, फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी, ठीक है। And ludo, chess, badminton are the indoor games, ये सब इंडोर गेम्स होते हैं, ठीक है। अमोंग देम, इनमें से आई लाइक क्रिकेट, मुझे क्या पसंद है दोस्तों, क्रिकेट पसंद है, ठीक है। This is one of the most popular games in the world, ये पूरी दुनिया का सबसे प्रिय खेलों में से एक है दोस्तों, याद रखिएगा, बहुत ही फेमस खेलों में से एक है, ठीक है। It gives us physical exercise, ठीक है, ये हमें शारीरिक व्यायाम देता है। इट मेक्स अस डिसिप्लिन, ये हमें अनुशासित बनाता है दोस्तों। So I like it most, इसलिए मुझे यह गेम बहुत ही ज्यादा पसंद है, ठीक है। मेरा फेवरेट गेम क्रिकेट है, ठीक है। आप लोग भी अपना अपना फेवरेट गेम लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक और बढ़ते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक दोस्तों, माय बेस्ट फ्रेंड, ठीक है, मेरा प्रिय दोस्त यानी माय बेस्ट फ्रेंड, ठीक है। तो सबका अपना अपना दोस्त होता है दोस्तों, आप दोस्त तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक प्रिय दोस्त होता है, एक बेस्ट फ्रेंड होता है, जिससे आप सारे बात शेयर करते हैं, उनके साथ घूमना पसंद करते हैं, एनी टाइम उसके साथ साथ स्पेंड करने में आपको मजा आता है, ठीक है। तो वही बेस्ट फ्रेंड होता है, आपको अपना बेस्ट फ्रेंड का नाम लिखना, उनके बारे में लिखना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या लिखा गया है। I have lots of friends but Abhishek is my best friend, ठीक है। मेरे बहुत सारे दोस्त थे लेकिन अभिषेक मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, ठीक है। सभी हम अभिषेक लिखे, आप लोग अपना अपना बेस्ट फ्रेंड का नाम लिख लीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग लड़की है तो आप लोग लड़की का नाम लिखिएगा, उसमें बस ही के जगह आप सी कर दीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि लड़की का लड़का बेस्ट फ्रेंड नहीं होता है, होता है, ठीक है। तो आप लोग एक काम कीजिए, अगर लड़की का लड़की बेस्ट फ्रेंड है, सबसे अच्छा बेस्ट फ्रेंड है, तो आप लोग ही का जहां जहां ही यूज हुआ वहां वहां सी लगा दीजिएगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। क्या लिखिएगा, जैसे I have lots of friends but Seema is my best friend, कोई लड़की का नाम लिख लीजिएगा। सी इज माई क्लासमेट्स, जहां मैं ही लगाया हूं आप लोग सी लगा लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए मैं बात करता हूं, ही इज माई क्लासमेट। कौन? Abhishek is my classmate. He is an ideal student, he is very intelligent, he always helps me in my studies, ठीक है, हमेशा मेरी मदद करती है दोस्तों पढ़ाई में। He always gets good marks in the examination, हमेशा एग्जाम में बहुत ही अच्छा मार्क्स लाता है। He comes school on time, समय पर स्कूल आता है। He is good at studies as well as sports, ठीक है, पढ़ाई में तो अच्छा है ही, साथ ही साथ स्पोर्ट्स में भी, गेम्स में भी बहुत अच्छा है, ठीक है। He respects teachers and elders and obey them. I like his company very much and feel blessed to have him in my life, ठीक है। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं लेकिन अभिषेक मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, वह मेरा क्लासमेट है, ठीक है। क्लासमेट किसको बोलते हैं दोस्तों? सहपाठी, यानी जो जो साथ साथ में पढ़ता है ना, एक ही क्लास में पढ़ता है उसको क्लासमेट बोलते हैं, ठीक है। वह एक आदर्श छात्र यानी आइडियल स्टूडेंट है, वह बहुत बुद्धिमान है, इंटेलिजेंट है, ठीक है। वह हमेशा मेरी पढ़ाई में मदद करता है, ठीक है, याद रखिएगा, he always helps me in my studies, ठीक है।
उसे हमेशा परीक्षा में अच्छे अंक मिलते हैं, ठीक है। He always gets good marks in the examination. वह पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद में भी अच्छा है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। He is good at studies as well as sports, ठीक है। वह शिक्षकों और बड़ों का सम्मान करता है, उनका पालन भी करता है, ठीक है। He respects teachers and elders and obey them, ठीक है, उनको मानते भी है, ठीक है। आई लाइक हिज कंपनी, मुझे उनके साथ रहना, उनका कंपनी बहुत ही ज्यादा पसंद है और मैं उसको अपने जीवन में पाकर बहुत ज्यादा धन्य महसूस करता हूं, ठीक है। And I like his company very much and feel blessed to have him in my life, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आ रही तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, अपने सारे फ्रेंड्स के बीच शेयर कर दीजिए क्योंकि टाइम बहुत ही कम बचा हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम, ठीक है। बस इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम, टाइम जो है दोस्तों, समय का महत्व ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को भी समय का वैल्यू जानना हो, होगा दोस्तों, क्योंकि कल एग्जाम है, अगर आज टाइम को आप यूज नहीं कीजिएगा ना तो कल के लिए आपका खराब साबित होगा दोस्तों। इसलिए टाइम को बहुत यूज कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए दोस्तों, आप लोगों का मार्क्स बहुत अच्छा आने वाला दोस्तों, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम में क्या-क्या लिखा गया है पढ़ते हैं। Time plays the most important role in life, याद रखिएगा जीवन में समय सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। It is the most wonderful and practical thing, यह सबसे अद्भुत और व्यवहारिक बात है दोस्तों, याद रखिएगा। It has no beginning and no end, इसका कोई भी आदि और इसका कोई भी अंत नहीं होता है, ठीक है। All things are born on time, grown on time and die on time, ठीक है। सभी चीजें समय पर पैदा होती है, समय पर बढ़ती है और समय पर मर भी जाती है, याद रखिएगा। टाइम इज वेरी प्रीसियस, बहुत ही ज्यादा कीमती है, बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल है, बहुत ही ज्यादा मूल्यवान, याद रखिएगा। Time is very precious, we should use time carefully and properly and not waste it, ठीक है। हमें समय का सदुपयोग सावधानी पूर्वक और सही ढंग से करना चाहिए और इसे बेकार के कामों में बर्बाद नहीं करना चाहिए, ठीक है। And not waste it in useless activities, याद रखिएगा। टाइम नेवर स्टॉप्स, याद रखिएगा, समय कभी भी नहीं रुकता है, किसी के लिए भी नहीं रुकता है, ठीक है। समय हमेशा दौड़ती रहती है, चलती रहती है, किसी के लिए नहीं रुकती है, ठीक है। It is truly said time and tide waits for none, याद रखिएगा ये कहावत एकदम सच है दोस्तों, टाइम एंड टाइड किसी का इंतजार नहीं करते हैं। कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, एन आइडियल स्टूडेंट। क्या है दोस्तों? एक आदर्श छात्र, ठीक है। एक आदर्श छात्र का क्या क्या क्वालिटी होता है इसमें आपको बताया जाएगा, ठीक है। इसको भी कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए शायद आप लोग का मॉडल सेट में भी आया है, ठीक है। तो चलिए इसको कर लेते हैं। An ideal student is always discipline. क्या होता है दोस्तों, एक जो आइडियल स्टूडेंट होता है, एक आदर्श छात्र होता है, हमेशा अनुशासित होता है, डिसिप्लिन होता है, ठीक है। He is always conscious of his duties and responsibilities, ठीक है। वह हमेशा अपने कर्तव्यों और जिम्मेदारियों के प्रति सचेत रहता है। He is truthful, kind hearted and generous, ठीक है। याद रखिएगा, वह सच्चा, दयालु और उदार होता है, ठीक है। He always maintains good health, और हमेशा अच्छा स्वास्थ्य को दोस्तों, हमेशा अच्छा स्वास्थ्य बना के रखता है, ठीक है। An ideal student is never selfish, एक आदर्श छात्र कभी भी सेल्फिश नहीं हो सकता, ठीक है। ही इज ऑलवेज हम्बल, ठीक है, याद रखिएगा, वह हमेशा विनम्र रहता है, हम्बल रहता है, ठीक है। He is an Allrounder in schools, schools में जो है वो एक ऑलराउंडर का काम करता है दोस्तों, सभी चीज में पार्टिसिपेट करता है, गेम्स एंड स्पोर्ट्स में भी पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, सारे चीज में, क्विज में पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। He is regular in classes, ठीक है, वह स्कूलों में ऑलराउंडर है और साथ ही साथ अपने जो कक्षा में है दोस्तों रेगुलर रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा गया है। An ideal student respects and obeys the laws of his country. याद रखिएगा जो एक आदर्श स्टूडेंट होता है ना, वह अपने देश के कानूनों का सम्मान करता है दोस्तों और उनका पालन भी करता है, ठीक है। He has all the qualities of a good citizen, याद रखिएगा उनमें एक अच्छे नागरिक के सभी गुण होते हैं, ठीक है। He always fights against social evils, ठीक है, क्या बोले, he always fights against social evils, ठीक है, वह हमेशा सामाजिक बुराइयों के खिलाफ लड़ते हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके जरूर एग्जाम में देखने होंगे, ठीक है, एकदम आने वाला, ठीक है, कर लीजिएगा। और कुछ एक दो तो कर लीजिएगा, जैसे वैल्यूज ऑफ ट्रीज, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज, ये सब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो आशा करते हैं आप लोगों को ये सारे इंपॉर्टेंट पैराग्राफ समझ में आ गया होगा, बस इसका रिवीजन करते रहिए। और अगर आप लोग क्लास नाइन्थ का पार्ट वन और पार्ट टू वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाले सीरीज नहीं देखे हैं तो प्लीज उसको देख लीजिएगा, उसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, टाइम मानिए बहुत सारे क्वेश्चंस वही वीडियो से देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों आप लोग ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ठीक है। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।